नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल Aadhaar Classes में। दोस्तों आज है 22 मार्च 2024। इस वीडियो में कवर करेंगे करंट अफेयर के बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके आने वाली परीक्षाओं में पूछे जाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर एक से स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe जरूर करें, क्योंकि इसी तरीके का रेगुलर नोटिफिकेशन पाने के लिए हमारे चैनल को Subscribe करना ज़रूरी है। और आप जो है करंट अफेयर के सारे के सारे करंट अफेयर की जितनी भी क्लासें आती हैं इन्हीं के द्वारा और इन्हीं के माध्यम से आप प्राप्त कर सकते हैं। और PDF जो है आप फ्री में प्रोवाइड करा सकते हैं हमारे टेलीग्राम लिंक पर जाकर, और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको उस टेलीग्राम का लिंक प्रोवाइड करा दिया जाएगा। तो सबसे पहला क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। हर वर्ष विश्व वानिकी दिवस यानी वन दिवस मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है भाई 21 मार्च को। हर वर्ष जो है विश्व वानिकी दिवस, इसको बोला जाता है अंतर्राष्ट्रीय वन, वन दिवस, ठीक है, यानी फॉरेस्ट जो जंगल होते हैं। अब इस दिन का जो मुख्य उद्देश्य होता है क्या होता है, सभी प्रकार के वनों के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाना है, यानी सभी के जितने भी व्यक्ति हैं, ठीक है, उनको जो है जागरूक करना है कि वनों को बचाने की कोशिश की जाए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो, कौन सा देश लगातार सातवीं बार दुनिया के सबसे खुशहाल देशों की सूची में शीर्ष स्थान पर आया है, यानी टॉप में आया है? तो इसका नाम है भाई फिनलैंड। तो ऑप्शन नंबर डी इसका आंसर हो जाएगा। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों ये है, क्योंकि ये क्वेश्चन जो है आपके आने वाली परीक्षाओं में पूछा जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आप देखो, 20 मार्च 2024 को जारी की गई संयुक्त राष्ट्र प्रायोजित वार्षिक कौन सी रिपोर्ट, विश्व खुशहाली रिपोर्ट। अगर रिपोर्ट का नाम आए तो विश्व खुशहाली रिपोर्ट में फिनलैंड को विश्व का सबसे खुशहाल देश माना गया है, ठीक है। और 2024 में जो यह रिपोर्ट आई है विश्व खुशहाली रिपोर्ट, इसमें जो है टॉप 10 मैं आपको बता दूं जो खुशहाल देश हैं, सबसे टॉप पे आया है फिनलैंड, ठीक है। दूसरे नंबर पे डेनमार्क, तीसरे पे आइसलैंड, चौथे पे स्वीडन, पांचवें पे इजराइल, छठवें पे है नीदरलैंड, सातवें पे है नॉर्वे, ठीक है, और आठवें पे है लग्जमबर्ग, और नौ पे है स्विट्ज़रलैंड, और दस पे है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया भी इसमें शामिल है दसवें नंबर पे। तो ये जो है टॉप टेन तो आप याद कर लीजिएगा, ठीक है, और इंडिया का नंबर याद कर लीजिएगा। इंडिया का कौन सा नंबर है इसमें आप कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि वह कौन से नंबर पर आया है, क्योंकि वो क्वेश्चन भी जो है मैंने इंडिया का ये जो विश्व खुशहाली रिपोर्ट है ये क्वेश्चन मैंने कल की क्लास में कराया है, सॉरी परसों की क्लास में कराया है, यानी 20 मार्च की रिपोर्ट में, ठीक है। अगर आप 20 मार्च की करंट अफेयर की क्लास देखोगे तो उसमें इंडिया का क्वेश्चन आपको दिखाई देगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर तीन, उत्तर प्रदेश का कौन सा शहर में पहला ऑटोमेटेड ड्राइविंग टेस्ट ट्रैक खोला गया है? तो ये खोला गया है भाई उत्तर प्रदेश का अयोध्या जो शहर है, ठीक है, वहाँ पे ऑटोमेटेड ड्राइविंग टेस्ट ट्रैक खोला गया है, ठीक है। अब इसके बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। मारुति सुजुकी इंडिया ने अयोध्या में पहला automatic driving test track A D T D T T खोला है, ठीक है। किसने खोला भाई ये? मारुति सुजुकी इंडिया ने। कहाँ पे खोला है? सॉरी अयोध्या में। यह उत्तर प्रदेश का शहर है और इसका नाम है ए डी टी टी। यह पहला automated driving test track driver training and testing institute यानी D T T I, D T T I, ठीक है। यह जो है driving test and testing institute, इसका मतलब यह है यहाँ पे खोला गया है। वहीं इस ट्रैक को केवल 45 दिनों के अंदर बनाकर तैयार कर लिया गया है। ये कितने दिनों में बन के तैयार हो गया? केवल 45 दिनों में। ट्रैक का उद्घाटन जो है किस मंत्री ने किया है? ये किया है भाई दयाशंकर सिंह ने, ठीक है। कंपनी का दावा है कि इस ऑटोमेटिक ट्रेड के जरिए जो ट्रैक बनाया गया है इसके जरिए केवल काबिल ड्राइवर ड्राइवर्स को ही ड्राइविंग लाइसेंस मिल सकता है, यानी जो अच्छे ड्राइवर हैं, ठीक है, सिर्फ उन्हीं को ही यह इसका जो ड्राइवर लाइसेंस है यानी डीएल है, सिर्फ उन्हीं को प्राप्त होगा। मार्च के अंत तक ही उत्तर प्रदेश के ऐसे चार और ऑटोमेटेड ट्रैक बना बनने की उम्मीद है, यानी इसके अलावा चार और बनने की उम्मीद है भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, अगला क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस राज्य के भारत मंडपम में स्टार्टअप महाकुंभ का उद्घाटन किया है? तो ये किया है भाई नई दिल्ली। तो इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा ए आंसर सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, क्वेश्चन नंबर पांच, हाल ही में किस परिषद ने धानुका एग्रीट्रेड लिमिटेड के साथ समझौते पर ज्ञापन पर हस्ताक्षर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये किए हैं भाई भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद। तो भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद ने किसके साथ भाई समझौता किया है? धानुका एग्री एग्रीट्रेड लिमिटेड के साथ। इसके बारे में थोड़ा सा हम जान लेते हैं। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद, इसका शॉर्ट फॉर्म में अगर बोला जाए तो आई सी ए आर, ठीक है, ये इसकी शॉर्ट फॉर्म है। कभी-कभी जो है ये आपको एक शॉर्ट फॉर्म दे दी जाएगी और इसका नाम पूछ लिया जाएगा आपसे, ठीक है। तो भारतीय कृषि अनुसंधान केंद्र।
और धानुका एग्रीगेटेड लिमिटेड ने एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं ए ओ यू पे। क्या किए हैं भाई? और आई सी ए आर, ठीक है, आई सी ए आर ये जो है भारतीय कृषि अनुसंधान केंद्र की बात हो रही है, इसके उप महानिदेशक कौन है भाई? Doctor U S Gautam, doctor U S Gautam है। और धानुका एग्रीट्रेड लिमिटेड के अध्यक्ष कौन है? जी आर अग्रवाल, ठीक है, इसके कौन है भाई? जी आर अग्रवाल। तो इन्होंने 19 मार्च 2024 को संबंध संगठनों की ओर से एक समझौते पर साइन किए हैं। मैंने आपको बता दिया जो आई सी ए आर है उसके जो उप महानिदेशक है कौन है? Doctor U S Gautam. और ये जो कंपनी है, ठीक है, धानुका एग्रीट्रेड लिमिटेड, इसके जो अध्यक्ष है वह है R G Agarwal, doctor R G Agarwal. तो इन्होंने समझौते पर साइन किया है और इस समझौते पर साइन करने का उद्देश्य क्या है ये हमें जो है गौतम जी ने बताया है। क्या कि दोनों संस्थानों की दक्षता का उपयोग कर किसानों का नई तकनीक तक पहुंचाना है। और उन्होंने कहा है कि देश भर में 14.5 करोड़ से ज़्यादा किसान हैं। कितने? 14.5 करोड़, यानी 14.5 करोड़ से, जिनमें से अधिकतर किसानों के पास छोटी भूमि जोत है। धानुका एग्रीट्रेड केंद्र संस्थानों, अटारी और कृषि विज्ञान केंद्र के साथ जुड़कर इन छोटे किसानों को कृषि उत्पादन से संबंधित प्रशिक्षण प्राप्त करेगा। ठीक है, तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट था, मैंने आपको इसमें छोटी से छोटी चीज़ें बता दी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में किस स्थान में राष्ट्रीय पुरालेखपाल समिति की सैंतालीसवीं बैठक आयोजित हुई है? तो ये हुई है भाई श्रीनगर में। ठीक है, श्रीनगर जो है एक जम्मू का, जम्मू कश्मीर का जो है एक जिला है, इसके बारे में जान लेते हैं। राष्ट्रीय पुरालेखपाल समिति यानी एन सी ए को दो दिवसीय बैठक, कौन सी बैठक है? सैंतालीसवीं, सैंतालीसवें नंबर की है। और यह 19 मार्च 2024 को श्रीनगर स्थित शहर कश्मीर कन्वेंशन सेंटर, ठीक है, उस सेंटर का नाम है एस के आई सी सी, ठीक है, ये सेंटर का नाम है, यहाँ पे संपन्न हुई है सैंतालीसवीं बैठक, याद रखना 47 के नंबर की है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का कौन से प्रदेश में पहला ऑयल पाम प्रोसेसिंग षड्यंत्र शुरू हुआ है? यानी पाम ऑयल से बात हो, हो रही है यहाँ पे। ये क्वेश्चन जो है मैंने पहले आने वाली क्लासों में कंप्लीट करा दिया था, ठीक है, तो ये वही क्वेश्चन है क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और इसको मैंने पहले डिस्क्राइब करके नहीं समझा था, लेकिन अब अच्छे से डिस्क्राइब करके समझाऊंगा।
वो कि हुआ है भाई अरुणाचल प्रदेश में। मिशन पाम ऑयल के तहत अरुणाचल प्रदेश में देश का पहला पाम ऑयल प्रोसेसिंग षड्यंत्र शुरू हो गया है। तो याद रखना, देश का पहला पाम ऑयल षड्यंत्र। देश की सबसे बड़ी ऑयल पाम कंपनियों में से एक थ्री एफ ऑयल पाम ने इसकी स्थापना की है। ठीक है, इस कंपनी का नाम याद रखना, थ्री एफ ऑयल पाम। ठीक है, यह संयंत्र अरुणाचल प्रदेश की दिबांग घाटी, याद रखना अरुणाचल प्रदेश की जो है एक दिबांग घाटी में रोइजिंग में स्थापित किया गया है। ठीक है दोस्तों, अब करते हैं 22 मार्च 2024 के करंट अफेयर की एक छोटी सी क्विज। ठीक है, क्विज का आंसर देना कमेंट बॉक्स में और बाद में अपने क्वेश्चन आप चेक करना कि कितने क्वेश्चन सही हैं और कितने गलत हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, किन दो देशों के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास, उस अभ्यास का नाम है एक्स टाइगर ट्रायम्फ 24 शुरू हुआ है। तो यह हुआ है दो देशों के बीच संयुक्त सैन्य अभ्यास एक्स टाइगर ट्रायम्फ 24 भारत और किस देश के बीच में शुरू हुआ है? तो ये हुआ है भाई अमेरिका के बीच। ये क्वेश्चन मैंने कल भी आपको कराया था, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। भारत और अमेरिका के बीच में एक सैन्य अभ्यास शुरू हुआ है। ठीक है, उस अभ्यास का नाम है एक्स टाइगर ट्रायम्फ 24। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। हाल ही में नो योर कैंडिडेट ऐप किसने लॉन्च किया है? तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नो योर कैंडिडेट। तो नो योर कैंडिडेट लॉन्च किया है भाई चुनाव आयोग ने। तो ऑप्शन नंबर इसका ए आंसर सही हो जाएगा। चुनाव आयोग ने यह क्यों किया है? नो योर, नो योर कैंडिडेट, ठीक है, जहां पे उस पे उस कैंडिडेट के बारे में पता चल सके कि वहां पे क्रिमिनल केस है या नहीं है, इसलिए यह ऐप लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिहार का कौन सा जिला है जो I Q A I R की रिपोर्ट के अनुसार विश्व का सबसे प्रदूषित शहर बना है? विश्व की बात हो रही है यहाँ पे, विश्व का ही सबसे प्रदूषित शहर, तो वो हुआ है भारत का एक शहर, वो राज्य है बिहार, और बिहार का एक शहर है बेगूसराय। ठीक है, यह एक जिला है, तो यहाँ ये पूरे वर्ल्ड में सबसे प्रदूषित शहर आया है लिस्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन पी एंड जी इंडिया के नए सीईओ बने हैं? तो ये बने हैं भाई, इनका नाम है option number B Kumar Venkat Subramaniam. ठीक है, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सीईओ से जो है जितने भी क्वेश्चंस होते हैं आने की संभावना होती है। ठीक है, तो इसको अच्छे से याद कर लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन, मलयालम भाषा के प्रसिद्ध कवि कौन? उन कवि का नाम है प्रभा वर्मा। ठीक है, याद रखना नाम प्रभा वर्मा। किस पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा? तो ये किया जाएगा भाई सरस्वती सम्मान। दोस्तों जितने भी ज्ञानपीठ पुरस्कार हुए, नाटक से हुए, कला से हुए, संस्कृति से हुए, अर्जुन अवार्ड हुए, ठीक है, पद्म भूषण हुए, भारत रत्न हुए, ऑस्कर हुए, ठीक है, और ये जितने भी क्वेश्चंस होते हैं, ठीक है, अवार्ड से, पुरस्कार से, इनको अच्छे से याद कर लेना क्योंकि ये क्वेश्चन से आने की संभावना ज़्यादा होती है। तो मलयालम भाषा में मिला है सरस्वती सम्मान किनको? एक कवि हैं, इनका नाम है Prabha Varma. Next question, question है सीपी राधाकृष्णन। सीपी राधाकृष्णन को किस राज्य के राज्यपाल अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? तो ये दिया गया है तेलंगाना और पुदुचेरी। दोस्तों जो तेलंगाना और पुदुचेरी है राज्य, तो उसके राज्यपाल कौन बने हैं अब? सीपी राधाकृष्णन। ठीक है, तो याद रखना, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनसे पहले कौन थे वो आप कमेंट में आंसर देना। ठीक है, मैं आपको बता दूं बस उनका नाम जो है, जो इनसे पहले थे वो तय से थे, तय से नाम था। कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिएगा। ये क्वेश्चन भी मैंने आपको पहले ही करा दिया है। दोस्तों जब इसकी आप PDF डाउनलोड करोगे तो आप यहाँ से क्वेश्चन अपने चेक कर सकते हो कि मेरे कितने क्वेश्चन राइट हैं और कितने गलत हो गए हैं। तो यहाँ से आप अपने क्वेश्चंस को सही कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इसी तरीके की हम वीडियो लेके आते रहेंगे आपके लिए। वीडियो पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को Subscribe करना, बेल आइकन जरूर दबाना, ताकि इससे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जो है करंट अफेयर का या और भी अदर जितनी वीडियो है उनके पास आपके पास में पहुंच जाएगा और आप उसका संपूर्ण लाभ ले सकते हो। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और शेयर।